बनारस रेल इंजन कारखाना, बनारस रेल इंजन कारखाने की जब बात होती है तो कहीं ना कहीं एक ट्रांसफॉर्मेशन की भी बात होती है। कभी यह रेल इंजन कारखाना डीजल लोकोमोटिव बनाता था, लेकिन अब पूरा फोकस इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव पर है। तो एक बड़ा बदलाव इस रेल इंजन कारखाने ने देखा है। इस पर और ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ राजेश कुमार जी हैं। राजेश जी, अगर हम बात करें बनारस रेल इंजन कारखाने की, तो ये बदलाव किस तरीके का हुआ है और क्या-क्या चीज़ें जो है बदली हैं?
बहुत बहुत धन्यवाद। एक बदलाव था पर्यावरण के अनुकूलन, हमें किस प्रकार से हम प्रदूषण कम कर पाएँ, तो उस दिशा में हम लोगों ने बहुत तेज़ी से, पहले हम लोग डीजल रेल इंजन का निर्माण करते थे, ये 1964 से अनवरत चालू था 2017 तक। उसके बाद कार्बन इम्यूनाइजेशन कम करने के लिए हम लोग ने इलेक्ट्रिक लोको की तरफ अपना मूव किया। और आपको बहुत ताजुब होगा कि 2017 में हम लोगों ने पहली बार दो इलेक्ट्रिक इंजन बनाकर आज के डेट में हम लगभग लगभग साढ़े तीन सौ से ऊपर रेल इंजन बना रहे हैं। इसमें पैसेंजर लोकोमोटिव के लिए डब्ल्यू ए पी सेवन जो 6000 हॉर्स पावर के हैं और डब्ल्यू ए जी नाइन जो फ्रेट के लिए हैं, ये इससे हम माल ढुलाई का काम करते हैं, ये भी 6000 हॉर्स पावर के हैं। और आने वाले समय में हम और भी अपग्रेड करने के लिए हमारी टीम तैयार है। साथ ही साथ मैं ये बताना चाहूँगा कि बनारस रेल इंजन कारखाना एक ही छत के नीचे जहां इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव बना रहा है, वहीं रे, गैर Railway ग्राहकों के लिए हम डीजल रेल इंजन का भी निर्माण कर रहे हैं। और इसके साथ ही साथ हम निर्यात क्षमता भी हमारी इतनी समृद्ध है, हम लोग ने अब तक दक्षिण अफ्रीकी कंट्रीज़ को लगभग एक सौ बहत्तर रेल इंजनों का निर्यात भी किया है।
तो आप बता रहे हैं कि 172 रेल इंजनों का निर्यात किया है। तो यहाँ पर मैं देख रहा था कि आप अलग-अलग रेल इंजन चल रहे हैं, इस तरीके के मॉडल्स हैं, तो ये रेल इंजन क्यों आप यहाँ पर प्रदर्शित कर रहे हैं?
ये रेल इंजन जहां हम, मेरा प्रदर्शित करने का जो सबसे पहला मकसद ये है कि लोग भारत में ये जान पाएँ कि हमारे, हमारी जो क्षमताएं हैं, जो हमारी ताकत है, वो निश्चित रूप से ग्लोबलाइजेशन में भी हम टॉप लेवल पे हैं। और हम जहां पर डीजल बना रहे हैं वहीं इलेक्ट्रिक रेल इंजन का भी निर्माण कर रहे हैं और हमारे इलेक्ट्रिक रेल इंजन निश्चित रूप से लाइफ लाइन है इस देश के लिए। और हम कोशिश ये हम लोग की है कि इस मॉडल के द्वारा हम लोगों का ध्यान आकर्षित अपनी ओर कर पाएँ, जिससे लोगों को ये समझ में आए कि हम आत्मनिर्भर भारत की ओर कितनी बड़ा कदम के साथ सहयात्री के रूप में काम कर रहे हैं।
राजेश जी, एक्सपोर्ट की आप बात कर रहे हैं तो आप बता रहे थे कि कई इंजन है जिनका एक्सपोर्ट किया गया है और उनको भी यहाँ पर दिखाया गया है, इनके बारे में बताइए। और एक और चीज़ जो बार बार होती है कि यहाँ की अगर हम बात करते हैं तो ब्रॉड गेज है अमूमन, और जब अफ्रीका की बात करते हैं तो उनका जो गेज है वो कुछ और है।
सर सर
तो ये जो दो, दोनों जगहों के लिए आप बात करते हैं तो कैसे इसको जो है आपने अपने इंजनों में शामिल किया?
ये बिल्कुल आपका बहुत उचित सवाल है कि आ, हम ब्रॉड गेज जहाँ बनाते हैं वहीं साउथ अफ्रीकन कंट्रीज़ या जो कंट्री हम लोग के हम लोग से जिसका जिनको हम निर्यात करते हैं, हम उनके अनुरूप डिज़ाइन, जैसे कैप गेज मोजाम्बिक को हम लोग ने निर्यात किया, तो उनके यहाँ जिस प्रकार के रेल लाइन है हम उनके अनुसार, उनके पसंद के अनुसार उसी तरह के एक रेल इंजन का निर्माण करते हैं, जिससे कि उनके कार्यों के साथ हम अपने आप को एसोसिएट कर पाएँ। अभी तक हम लोगों ने तंजानिया को, वियतनाम को, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार, स्लैगन, अंगोला और मोजाम्बिक जैसे कंट्रीज़ को हम लोग ने एक्सपोर्ट किया है। आप अभी डिस्प्ले में अगर आप देखना चाहेंगे तो ये सभी एक्सपोर्ट लोगों हैं, जो सभी लो, एक्सपोर्ट लोगों को हम लोगों ने निर्यात किया है और ये बनारस रेल इंजन कारखाना द्वारा ही निर्मित है।
बनारस रेल इंजन कारखाना कहीं ना कहीं देश में ही नहीं बाहर भी नाम रोशन कर रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इस इंजन की या रेल इंजन कारखाने की जो शुरुआत हुई थी उसको भी यहाँ पर दिखाया गया है। तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन में हम कह सकते हैं कि Foundation Stone रखा गया था या शिलान्यास हुआ, और उसके बाद जो है इसकी यात्रा लगातार बदलती रही। और रेल इंजन कारखाने की बात करें, पहले डीजल बनाता था, तो आज की तारीख में जो ज़रूरत है उसी पर अब काम हो रहा है। तो यहाँ पर उसकी पूरी जर्नी दिखाई गई है, किन किन जगहों पर एक्सपोर्ट हो रहा है, यानी भारत से जहाँ जहाँ ये रेल इंजन एक्सपोर्ट हो रहे हैं उनको भी यहाँ पर दिखाया गया है। कैमरामैन शकील अहमद के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।